गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स देखो जो आज हम चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं वो है आपका chapter number second biological classification. Classification से तो आपको सुनते ही पता होगा, आप क्लासिफिकेशन चैप्टर फर्स्ट में मैंने आपको करवाया है what is classification. देखो क्लासिफिकेशन क्या होता है, आपको पता है कि अर्थ पर लिविंग जो बहुत सारे ऑर्गेनिज्म हैं, यानी कि मिलियंस ऑफ ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। आपको हर किसी को अगर आपको स्टडी करना है तो आप कैसे करोगे, हर किसी को कैटेगराइज करोगे, ग्रुप्स में डिवाइड करोगे। और ग्रुप्स में कैसे किया गया, उनके कुछ मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर के बेसिस पर आपने क्या करा, उनको ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए आपकी, जैसे मैंने चैप्टर फर्स्ट में एक एक्सरसाइज के क्वेश्चन में करवाया था आपको कि अगर आपकी क्लास में फोर्टी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, आपको इनको क्लासीफाई करना है, आप कैसे करोगे, आप सबसे पहले इनको डिवाइड कर दोगे बॉयज़ और गर्ल्स के बेसिस पर, ठीक है, फिर उनके नेम के बेसिस पर, फिर कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी होंगे जिनका नेम सेम होगा तो आप उनको कैसे क्लासीफाई करोगे, उनके सर नेम के बेसिस पर, ठीक है। फिर कुछ ऐसे होंगे जिनका सर नेम भी सेम होगा, फिर आप उनको किसके बेसिस पर कर दोगे, उनके रोल नंबर के बेसिस पर, ठीक है। फर्दर क्लासीफाई करते गए ना आप इनमें, तो ऐसे ही जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको करेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर जो है डिवाइड किया जाता है, क्लासीफाई किया जाता है, ठीक है। तो यानी कि जो ऑर्गेनिज्म है उनको फर्दर जो है करेक्टर्स के बेसिस पर क्लासीफाई किया गया है। तो वही जो हम क्लासिफिकेशन है आज हम पढ़ेंगे, और अगर आप ये चैप्टर अच्छे से करोगे तो ईजिली जो है आपको समझ आ जाएगा, बहुत ईजी चैप्टर है। तो फर्स्ट देखो, सबसे पहले जो साइंटिस्ट थे जिनका नाम है एरिस्टोटल, ठीक है, जो एरिस्टोटल थे उन्होंने सबसे पहले जो है सिंपल सी, सबसे पहले एरिस्टोटल ने, साइंटिस्ट ने क्या किया, प्लांट और एनिमल्स दो ग्रुप के अंदर सिर्फ प्लांट और एनिमल्स को कैटेगराइज कर दिया था, ठीक है, कि प्लांट के अंदर प्लांट किंगडम प्लांटे में उन्होंने सारे के सारे प्लांट्स डाल दिए और किंगडम एनिमेलिया के अंदर सारे के सारे एनिमल्स को प्लेस करवा दिया। सिर्फ और सिर्फ दो ग्रुप्स के अंदर उन्होंने क्या कर दिया, क्लासीफाई कर दिया। तो आपसे पूछा जाता है कि सबसे पहले जो है क्लासिफिकेशन किसने की थी, तो वो कौन से साइंटिस्ट होते हैं, एरिस्टोटल ने की थी, ठीक है। उन्होंने क्या किया था, दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया था, प्लांट में प्लांट्स को रख दिया था और एनिमल्स में एनिमल्स को। और प्लांटे को भी फर्दर उन्होंने किस बेसिस पर किया कि बड़े वाले जो होते हैं, बड़े बड़े ट्री, ठीक है, कि बड़े बड़े ट्रीज़ हैं, हर्ब्स हैं और श्रब्स, उनके बेसिस पर इन्होंने क्लासीफाई कर दिया। और एनिमल्स में उन्होंने किसके बेसिस पर करा कि कुछ एनिमल्स हैं जो कि रेड ब्लडेड होते हैं और कुछ नहीं होते, ठीक है। सिर्फ इतने बेसिस पर एरिस्टोटल ने क्लासीफाई कर दिया था दो ग्रुप्स, एक प्लांटे एक एनिमेलिया। प्लांटे में फर्दर उन्होंने क्या बताया कि ट्रीज़ होते हैं, बड़े वाले ट्रीज़ होंगे, हर्ब्स होंगे, श्रब्स होते हैं। और एनिमल्स में उन्होंने ये बता दिया कुछ रेड ब्लडेड होते हैं और कुछ रेड ब्लडेड नहीं होते। उनके बेसिस पर एरिस्टोटल ने फर्स्ट क्लासिफिकेशन दी थी। फिर सब उसके बाद आई थी थर्ड, यानी कि two kingdom classification. Two kingdom classification है वो किन्होंने दी थी, टू किंगडम क्लासिफिकेशन। ये टू किंगडम क्लासिफिकेशन जो है आपको याद हो, जिन्होंने बायनो बायनोमियल नोमेनक्लेचर दिया था उन्होंने ही जो है टू किंगडम क्लासिफिकेशन दी। कौन थे वो, कैरोलस लीनस, ठीक है, कैरोलस लीनस। उन्होंने किसके बेसिस पर किया था, लीनस, ठीक है। तो इन्होंने किसके बेसिस पर क्लासीफाई किया, उन्होंने क्या कर दिया, प्लांट और एनिमल के बेसिस पर, यानी कि यानी कि दो ही ग्रुप दिए थे, प्लांट और एनिमल्स। ये तो सेम आपको हो गया, एरिस्टोटल ने भी कर दिया था, प्लांट्स और एनिमल्स जो है डिवाइड कर दिए थे दो ग्रुप के अंदर, ठीक है। लेकिन इन्होंने क्या किया था यहाँ पर, सेम वही चीज़ें हैं, प्लांट्स और एनिमल्स में ही इन्होंने दो ग्रुप्स में ही डिवाइड किया गया था, जिसको टू किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया था। वैसे ही एरिस्टोटल ने भी प्लांट और एनिमल्स के अंदर ही क्लासीफाई किया था। लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या दिया कि जो भी आपके, जैसे कि ये देखो टू किंगडम क्लासिफिकेशन के अंदर जितने भी, जैसे प्लांटे और एनिमिलिया के अंदर इन्होंने क्या करा, सारे के सारे एल्गी, फंगी, बैक्टीरिया जो भी जिनके ऊपर सेल वॉल प्रेजेंट होगी उनको उन्होंने क्या कर दिया, प्लांटे में डाल दिया, और जिनमें सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती उनको उन्होंने क्या करा, एनिमेलिया में डाल दिया, ठीक है। ऐसे करके क्लासीफाई कर दिया। अब नेक्स्ट है थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन। जो थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन थी वो किन्होंने दी थी, अर्नेस्ट हैकल ने दी थी, वो भी 1866 में दी थी। उन्होंने क्या करा, तीन ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया, प्लांट और एनिमल्स तो थे ही, प्लांटे में सारे प्लांट्स डाल दिए और एनिमेली में एनिमल्स डाल दिए। लेकिन उन्होंने यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को, जो अभी अभी बताया मैंने आपको, जिनके यानी कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को इन्होंने क्या कर दिया, अलग से ग्रुप दे दिया प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा के अंदर इन्होंने जितने भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म थे वो सारे के सारे प्लेस करवा दिए। अभी भी क्या थे, कुछ फीचर्स थे जो नहीं, यानी कि जिसके बेसिस पर हम अलग नहीं कर पा रहे थे, कुछ सेल वॉल के बेसिस पर, ठीक है, कुछ सेल वॉल होगी या फिर उनकी कुछ मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पर, तो इनकी इसी वजह से जो ये थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन था ये भी सक्सेसफुल नहीं हुआ। फिर नेक्स्ट जो है फोर किंगडम क्लासिफिकेशन थी, जो कि इन्होंने दी कोपलैंड ने। कोपलैंड ने क्या करा, प्लांटे, एनिमेलिया और प्रोटिस्टा यहाँ तक तो जो है वो दे चुके थे अर्नेस्ट हैकल, लेकिन इन्होंने मोनरा को और जो है वो ऐड कर दिया, ठीक है, एक ग्रुप ऐड कर दिया, कौन सा, मोनरा। और उस मोनरा को उन्होंने क्या कहा कि सारे के सारे प्रोकैरियोट्स जो हैं उन्होंने किंगडम मोनरा में रखी। प्रोकैरियोट्स क्या होते हैं यहाँ पर, प्रोकैरियोट्स वो होते हैं जो जो जिनके अंदर कोई भी सेल ऑर्गेनली प्रेजेंट नहीं होती, कोई भी न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता। सेल ऑर्गेनली मतलब कि कोई भी माइटोकॉन्ड्रिया, कोई भी, ठीक है, यानी कि न्यूक्लियस, गोल्गी अपरेटस कुछ भी प्रेजेंट नहीं होता। तो जिनके अंदर सेल ऑर्गेनली प्रेजेंट नहीं होती उनको उन्होंने किस में प्लेस करवा दिया, किंगडम मोनरा में। और जिनके अंदर सारी सेल ऑर्गेनली प्रेजेंट होती है, जिसको यूकैरियोट्स कहा जाता है, उनको प्लेस करवा दिया किंगडम एनिमेलिया के अंदर, ठीक है। ऐसे करके इन्होंने फर्दर फोर किंगडम क्लासिफिकेशन दी, लेकिन फिर ये भी जो है वो यूज़फुल नहीं रही। जो सबसे ज़्यादा यूज़फुल है और जिसके बारे में आप सबसे ज़्यादा पढ़ोगे वो है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, और वो किसने दी थी, आर एच विटेकर ने, ठीक है, जिसका नाम होता है रॉबर्ट एच विटेकर 1969। इन्होंने किस बेसिस पर दी थी, इन्होंने जो है यानी कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सबसे ज़्यादा पूछी जाती है कि फाइव किंगडम जो क्लासिफिकेशन है वो किन्होंने दी थी, वो दी थी आर एच विटेकर ने दी थी। इन्होंने हर चीज़ को क्लासीफाई किया है, ठीक है, यानी कि किस किस के बेसिस पर इन्होंने ग्रुप्स को डिवाइड किया था, यानी फर्स्ट इन्होंने सेल वॉल के बेसिस पर, ठीक है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पर और यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के बेसिस पर इन्होंने क्या किया था, इनको ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया था। और फाइव किंगडम कौन कौन से थे? प्लांटे, एनिमेलिया, ठीक है, और उसके बाद प्रोटिस्टा, फंगी और, और एक रह गया मोनरा। ये जो है इन्होंने पांच ग्रुप्स के अंदर डिवाइड किया था ऑर्गेनिज्म को, ठीक है, जिसका नाम फाइव किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन रखा गया था। और वो किसके बेसिस पर था? उनकी सेल वॉल के बेसिस पर, उनके मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पर, ठीक है, इन्होंने इन पांच ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया था। अब प्लांटे, अगर हम सबसे पहले बात करते हैं कि जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है, जिनके जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होंगे, जो एक सेल से मिलके बने होते हैं, वो कौन से होंगे? ये मोनरा के अंदर, ठीक है, यानी कि जो मोनरा है वो क्या होंगे? यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है, और बाकी के सारे जितने भी थे वो क्या थे? मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। उसके बाद आप प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में डिवाइड किया गया। प्रोकैरियोट्स के अंदर किनको प्लेस करवाया गया? प्रोकैरियोट्स के जिनके अंदर कोई भी सेल ऑर्गेनेली प्रेजेंट नहीं होती, जैसे कि मोनरा, ये क्या है? प्रोकैरियोट्स, ठीक है। और ये बाकी के सारे जितने भी प्लांटे, एनिमेलिया, प्रोटिस्टा और फंगी, इन सबको कहाँ रखा गया? यूकैरियोट्स के अंदर। इस मोनरा को कहाँ रखा गया? प्रोकैरियोट्स के अंदर, ठीक है। फर्स्ट इनको प्रोकैरियोट यानी कि सेल ऑर्गेनेली के बेसिस पर क्लासीफाई कर दिया कि जिनके अंदर भी सेल ऑर्गेनेली प्रेजेंट है, जैसे कि यूकैरियोट्स, तो इन सब के अंदर सेल ऑर्गेनेली प्रेजेंट होती हैं तो वो सारे यूकैरियोट्स के अंदर रखे गए। और मोनरा के अंदर सेल ऑर्गेनेली प्रेजेंट नहीं होती तो उनको कहाँ रख दिया गया? प्रोकैरियोट्स के अंदर रख दिया गया, ठीक है। प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट के बेसिस पर क्लासीफाई कर दिया। फिर सेकेंड इन्होंने क्लासीफाई किया मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पर, ठीक है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन का मतलब क्या है कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन में देखो सबसे पहले होलोजोइक। होलोजोइक का क्या होता है मतलब, यानी कि जो भी आपने पढ़ा भी होगा क्लास टेंथ में साइंस में, होलोजोइक न्यूट्रिशन क्या होता है, जब आप फूड को क्या करते हो अपने माउथ के थ्रू अपनी बॉडी में लेते हो, ठीक है, चाहे आपका सॉलिड फूड हो या लिक्विड हो, अगर वो आपकी बॉडी में आपकी माउथ के थ्रू जा रहा है, ठीक है, जैसे कि ह्यूमन बींग्स के अंदर या फिर कुछ एनिमल्स, तो उनके अंदर क्या होता है, होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है। तो मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पर जो भी होलोजोइक जिनके अंदर यानी कि जो अपने फूड को अपने माउथ के थ्रू लेते हैं उनको यानी कि होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन वालों को एक साइड रख दिया गया, ठीक है। हिट्रोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन वालों को एक साइड रख दिया गया। हिट्रोट्रॉपिक से आप क्या समझते हो, जो क्या करते हैं कि प्लांट और यानी कि अदर प्लांट्स या अदर एनिमल्स पर डिपेंड रहता है अपने फूड के लिए, ठीक है, तो उनको एक साइड रख दिया गया, अलग ग्रुप में रख दिया गया। और जो पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, ठीक है, उनको अलग रख दिया गया। पैरासिटिक का मतलब क्या है, जो दूसरों की बॉडी पर रह के अपना यानी कि फूड ऑब्टेन करते हैं, ठीक है, जो दूसरों की बॉडी पर रहते हैं और अपना फूड ऑब्टेन करते हैं, एग्जाम्पल के लिए लाइस, ठीक है।
और उन्हें हार्म भी नहीं पहुंचाते, जिसकी भी बॉडी पर रहते हैं वहाँ से अपना फूड ऑब्टेन करते हैं और उनको हार्म भी नहीं पहुंचाते। तो वो क्या होंगे, पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, उनके बेसिस पर कर दिया गया। एक saprophytic mode of nutrition, saprophytic, saprophytic क्या होते हैं, जो डेड डिकेइंग मैटर पर रहते हैं, ठीक है, उनके बेसिस पर क्लासीफाई कर दिया गया। और आप, और जो प्लांट्स हैं, प्लांट का तो आपको पता ही है, ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, वो खुद अपना, वो खाना अपना कैसे प्रिपेयर करते हैं, ठीक है, वो सनलाइट की हेल्प से अपना खाना खुद प्रिपेयर करते हैं, तो ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। तो ऐसे ऐसे कितने मोड ऑफ न्यूट्रिशन हो गए आपके, फर्स्ट हो गया, फर्स्ट आपका हो गया हिट्रोट्रॉपिक, ठीक है, जो हिट्रोट्रॉपिक जो कि दूसरों पे डिपेंड रहते हैं अपने फूड के लिए, उनको हिट्रोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में रखा गया, यानी कि उस ग्रुप में रखा गया। फिर उसके बाद ऑटोट्रॉपिक, जैसे कि प्लांट है, वो तो क्या है, ऑटोट्रॉपिक होते हैं, वो तो अपना खाना खुद प्रिपेयर करते हैं, तो वो ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन वाले ग्रुप में रखे गए, ठीक है। और ऐसे ही जो सैप्रोफिटिक है, जो सिर्फ और सिर्फ यानी कि डेड ऑर्गेनिक मैटर से अपना खाना ऑब्टेन करते हैं, और होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है, उस बेसिस पर इन्होंने क्लासीफाई किया। अब देखो कैसे कैसे किया था। जो प्लांटे हैं, प्लांटे क्या हैं, क्योंकि वो अपना खाना खुद बनाते हैं, ठीक है, तो वो क्या थे, यानी कि ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है उनके अंदर। अगर आप फंगी की बात करते हो तो वो क्या होती है, फंगी जो होती है, फंगी से तो फंगी क्या होती है, पैरासिटिक भी हो सकती है, सैप्रोफिटिक भी होती है, ठीक है। तो फंगी क्या है, पैरासिटिक और सैप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पर इनको अलग कर दिया गया। और अगर आप बात करते हो एनिमेलिया की, तो एनिमेलिया के अंदर आप, एनिमेलिया में क्या होते हैं, होलोजोइक कुछ जो होते हैं वो क्या करते हैं, माउथ के थ्रू अपना खाना खाते हैं, तो ये क्या होंगे, होलोजोइक होंगे, ठीक है। इनके अंदर कौन सी मोड ऑफ न्यूट्रिशन होगी, होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है। और अगर आप प्रोटिस्टा की बात करते हो तो प्रोटिस्टा के अंदर क्या होता है, ये प्रोटिस्टा जो है ऑटोट्रॉपिक भी होते हैं और हिटरोट्रॉपिक भी होते हैं। ये जब आगे मैं क्लासिफिकेशन पढ़ाऊँगी आपको तो समझ आ जाएगा, ठीक है। और मोनरा की अगर आप बात करते हो तो मोनरा क्या होते हैं, इनके अंदर भी क्या होते हैं, बहुत सारी मोड ऑफ न्यूट्रिशन होती है, इसके के बारे में भी आपको पता लग जाएगा। अभी आपको पता लग गया कि प्रोकैरियोटिक, मैंने आपको ये बताया ना कि ऑर्गेनिज्म को सबसे पहले उन्होंने प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में क्लासीफाई किया। प्रोकैरियोटिक में वो डाल दिए जिनके अंदर कोई भी सेल ऑर्गेनली प्रेजेंट नहीं होती, जो कि मोनरा, ठीक है। और बाकी सब जितने भी बचे हुए थे वो सारे के सारे किसमें डाल दिए, यूकैरियोट में, जिनमें सेल ऑर्गेनली प्रेजेंट होती है, जैसे कि प्रोटिस्टा, ठीक है, फंगी, इन सब के अंदर। फिर उसके बाद इन्होंने डिवाइड करा यूकैरियोटिक में भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को और मल्टी सेलुलर को। तो प्रोटिस्टा जो होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं और बाकी के जो भी प्लांट है, एनिमेलिया थे, वो सब किस में रखे गए, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में। फिर मल्टी सेलुलर में भी फर्दर इन्होंने क्लासीफाई किया कि जिनके अंदर सेल वॉल प्रेजेंट है और जिनके अंदर सेल वॉल नहीं प्रेजेंट है। तो जिनके अंदर सेल वॉल प्रेजेंट थी वो कौन से थे, प्लांटे और फंगी, और जिनमें सेल वॉल प्रेजेंट नहीं थी वो एनिमेलिया में रखे गए, ठीक है। फिर उसके बाद भी फर्दर इन्होंने क्लासीफाई किया मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पर। तो प्लांटे ऑटोट्रॉपिक होते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं। फंगी क्या करते हैं, दूसरों पर डिपेंड रहते हैं, ठीक है। तो ये सेप्रोफिटिक भी होते हैं और पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी होते हैं। एनिमेलिया के अंदर होलोजोइक, सेप्रोफिटिक, ठीक है, ये सब दे, देखने को मिलेगा आपको।
सैप्रोफिटिक नहीं पैरासिटिक होगा और होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है। तो इस बेसिस पर यहाँ पर क्लासिफिकेशन की गई थी। तो नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे मोनरा के बारे में, ठीक है, प्रॉपर कैसे कैसे जो है मोनरा को क्लासीफाई किया जाता है, कौन सा साइज़, कोई कितने टाइप्स के बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं, वो सब कुछ हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। Okay, thank you.